आज इस वीडियो के अंदर एक ऐसा आसान तरीका आपके साथ शेयर करेंगे, एक ऐसा कमाल का तरीका शेयर करेंगे जहां से आप गूगल का यूज करके अपना आधार नंबर पता कर सकते हैं। बहुत से ऐसे स्थान या ऐसे हमारे सामने समस्या आ जाता है जहां पर हमें आधार नंबर देना होता है और हमें आधार नंबर नहीं पता होता है, तो अपना आधार नंबर आसानी से पता कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास मोबाइल होगा और गूगल भी रहता है मोबाइल के अंदर, तो अपने गूगल से कहीं पर भी किसी भी जगह पर अपना आधार नंबर निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो को अगर आप ध्यान से देख लेते हैं और ये तरीका सीख लेते हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम भी नहीं होगा और आपका आधार नंबर आपके पास आ जाएगा। सबसे पहले अपने फ़ोन में गूगल को ओपन करना है या आप किसी भी ब्राउजर को ओपन कर सकते हैं। तो आपके सामने इस तरीके से आपका ये गूगल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना होगा यू आई, उसके बाद डी ए आई यानी कि आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट UIDAI। जैसे आप इसे सर्च करेंगे आपके सामने ये वेबसाइट आ जाएगा। इस पर टच करिए। टच करने के बाद इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर अपना लैंग्वेज चूज करिए और उसके बाद यह साइड इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा। यहाँ पर मिलेगा अपडेट आधार और यहाँ पर मिलेगा आधार सर्विस। आपको आधार सर्विस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप आधार सर्विस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपको नीचे आना होगा। यहाँ पर आपको एक अभी देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पर मिल जाएगा रिट्रीव आधार। आपको यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पर आपको इंतजार करना होगा और अभी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सेलेक्ट बारह डिजिट आधार नंबर या 28 डिजिट एनरोलमेंट आईडी। तो आपके पास आधार नंबर नहीं है ना आपके पास एनरोलमेंट आईडी है, तो यहाँ पर आपको आधार नंबर पर सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सही सही अपना डिटेल्स डाल देना है। जैसे जो आपका नेम है वो अपना नेम डाल दीजिए। तो हमारा जो नेम है वो शिवम है। उसके बाद इंटर मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है जो आपके आधार कार्ड में रजिस्टर है। तो हम यहाँ से अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं जो हमारे आधार कार्ड में लगा हुआ है। उसके बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको ये कैप्चा दिखाया जाएगा। ये कैप्चा आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। जैसा लिखा हुआ है वैसा आप फिलअप करेंगे। अगर समझ में नहीं आता है तो यहाँ पर मिल जाएगा रेफरेंस। आपको यहाँ पर रेफरेंस पर क्लिक करना है तो आपके सामने दूसरा एक कैप्चा आ जाएगा और ये कैप्चा आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। तो हम यहाँ से ये कैप्चा फिलअप कर देते हैं। जिस तरीके से लिखा हुआ है तो उसी प्रकार से हम यहाँ पर टाइप करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने उसी प्रकार टाइप कर दिया है। सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। जैसे आप वेट करेंगे तो आपको बताया जाएगा ओटीपी जनरेट सक्सेसफुल। आपके आधार नंबर यानी कि आपके आधार में जो मोबाइल नंबर लगा हुआ है उस पर एक ओटीपी सेंड किया गया है, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है। तो आपके पास मोबाइल नंबर होगा, अगर आपके पास नहीं है तो अपने घर पर फ़ोन करके आप पता कर सकते हैं कि आपके आधार में जो मोबाइल नंबर लगा है उस पर एक ओटीपी आया होगा छः अंकों का, वो ओटीपी यहाँ पर डाल देंगे। तो हमारे पास आ चुका है, तो अपना ओटीपी हम यहाँ पर फिलअप करेंगे। यहाँ पर अपना ओटीपी फिलअप कर दिया है, सबमिट पर क्लिक करेंगे।
जैसे हम सबमिट पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपके आधार नंबर के आखिरी के चार अंक देखने को मिलेंगे और आपको बताया जाएगा your Aadhaar number is send to your register mobile number, यानी कि आपके मोबाइल नंबर जिस पर ओटीपी आया हुआ है उसी मोबाइल नंबर पर आपको आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ से आपका पूरा आधार नंबर सेंड कर दिया गया है। तो चलते हैं अपने मैसेज में और आपको दिखाते हैं कि हमारे पास कैसा मैसेज आया हुआ है। करेंगे तो आपके पास कुछ इसी तरीके से मैसेज आ जाएगा, जैसा कि देख सकते हैं डियर रेसिडेंट यहाँ पर मिलेगा और आपका Aadhaar number is your Aadhaar number, और आपके पास यू I D I की वेबसाइट से आपके पास आ चुका है मैसेज में। और आप देखेंगे कि यही आपका आधार नंबर है, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा बारह अंक। तो इसी तरीके से आप अपना आधार नंबर पता कर सकते हैं सिर्फ पाँच मिनट में। आप देख सकते हैं पाँच मिनट का वीडियो है, अगर आपने अच्छे से ध्यान से देखा होगा तो आपको पता चल गया होगा कि आखिरकार गूगल का इस्तेमाल करके कहीं पर भी किसी भी जगह अपना आधार नंबर कैसे पता कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।